सभी दोस्तों को नमस्कार, मैं हूं एस के भट्टी, एक बार फिर से आपका अपने चैनल एजुकेशन एंड जॉब पर आपका स्वागत है। जी हां दोस्तों, आज की वीडियो में स्पेशल फिर से CET को लेकर आए हैं और आज अध्यक्ष श्री भोपाल सिंह खदरी द्वारा एक बयान दिया गया है CET को लेकर और अन्य भर्तियों से जुड़ा मामले को लेकर, उसके बारे में आपको डिटेल से बताने वाले हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इन फ्यूचर में आपके लिए कोई भी वीडियो लेकर आते हैं उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सके। चलो दोस्तों, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज अध्यक्ष श्री भोपाल सिंह जी का जो बयान आया है वो क्या आया है, सीटें खाली नहीं रहने देंगे, लो मेरिट बनानी पड़ी तो लो मेरिट बनाएंगे, ऐसा उन्होंने जो भर्तियां चल रही हैं उनके बारे में कहा है। और CET की परीक्षा को लेकर क्या कहा गया है, CET की परीक्षा अप्रैल में कराए जाने की तैयारी। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग भोपाल सिंह खदरी ने कहा कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट CET की परीक्षा हम अप्रैल में कराए जाने की तैयारियां कर रहे हैं। यहां पर गौरतलब है कि राज्य सरकार की ओर से राज्य में ग्रुप तीन और चार यानी ग्रुप सी और डी की सभी भर्तियों के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट की व्यवस्था की है। अर्थात उम्मीदवार का एक बार पंजीकरण और एक बार ही सभी कागजात अपलोड किए जाएंगे। अर्थात CET और पंजीकरण के बाद ही भर्ती की रेस में उम्मीदवार शामिल हो सकेंगे। राज्य सरकार की ओर से साफ कर दिया गया है कि पुलिस और शिक्षकों की भर्ती भी CET लागू नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, पुलिस और शिक्षकों की भर्ती को CET से बाहर रखा गया है, उन्हें CET में अप्लाई नहीं किया करना है। और उन्होंने बताया कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के जो चेयरमैन ने आश्वासन दिया है कि जो लंबित परिणाम हैं वो जल्द ही घोषित किए जाएंगे। 22 जनवरी के बाद staff nurse, lab technician, radiographer समेत पैरामेडिकल की भर्ती के अंतिम रिजल्ट सामने आ जाएंगे। जनवरी के अंत और फरवरी की शुरुआत में हमारा प्रयास है कि वीएलडीए, महिला Durga constable, male police constable के परिणामों को घोषित कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो इन सभी जो परीक्षाओं का है जल्द ही रिजल्ट घोषित होने वाला है। तो दोस्तों ये एक अति महत्वपूर्ण सूचना थी जो आपके साथ में शेयर करनी थी। तो दोस्तों इस प्रकार की आगे भी बड़े बड़े अपडेट्स पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।